Hi everyone, I hope आप सब लोग बहुत अच्छे से होंगे। और आप में से बहुत सारे बच्चों को थोड़ा कन्फ्यूज़न था पेपर को लेके, तो अगर आप मेरे इस चैनल पे देखोगे, इससे पहले भी मैंने वीडियोस, जो ये पेपर है इसके रिलेटेड मैंने वीडियोस ऑलरेडी अपलोड किए हैं। अगर आपको ये वीडियो आप देख, जब आपको मिलेगा उसके बाद अगर आप और इससे पहले पेपर्स, इससे पहले जो पेपर्स हुए हैं वो भी देखना चाहते हो तो आप वो देख सकते हो, ठीक है। और अगर आप चाहते हो कि मैं दो तीन साल के जो पेपर्स हैं वो एक ही वीडियो में कंबाइन करके बना लूँ, उन सबका एक ही वीडियो बनाऊँ ताकि आपको और अच्छा आइडिया आ जाए, अच्छे से आइडिया आए कि पेपर कैसा होगा, और कुछ असाइनमेंट्स भी मैं आपके साथ डिस्कस कर दूँ, तो आप प्लीज़ मुझे बता देना कमेंट सेक्शन में, ठीक है। ये मैं अभी के लिए इसलिए बना रही हूँ ताकि आप में से कुछ बच्चे हैं जिनके मुझे कमेंट्स आए कि आ, हमारा जो पेपर होगा वो बुक में से सीधे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे कि अलग से होगा, ठीक है। तो मैं आपको आ, इस पेपर का मैं आपको ये बता सकती हूँ, जितनी आपकी अच्छी इंग्लिश होगी ना, आप उतना अच्छा ही पेपर कर सकते हो। थोड़ा आपको लग रहा होगा ये ऐसा क्यों बोल रही है, बट जो क्योंकि इंग्लिश का ही है और मुझे ये भी आइडिया है कि हम में से कितने सारे बच्चे हैं जिनका इंग्लिश उतना अच्छा नहीं होता है। मेरा भी उतना मैं नहीं बोलूँगी मेरा कुछ बहुत अच्छा है, बट इतना है कि मैं पेपर सॉल्व कर पाऊँगी। आप में से भी होगा कि आप पेपर सॉल्व तो कर लोगे, है ना, वैसा है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, आपको कोई डिफ़िकल्ट पेपर नहीं आएगा, बहुत इजी पेपर आएगा। आपको पता है क्या है, अगर बुक में से सीधे क्वेश्चंस पूछे जाते ना तो डिफ़िकल्ट होता, मुझे ऐसा लगता है। बट ये क्या है ना, ये जैसे हमने आपने आज से पहले टेंथ में एग्ज़ाम दिया, इलेवेंथ ट्वेल्थ, फिर इतने साल जो भी जैसे पेपर्स दिए आपने दिए होंगे इंग्लिश के पेपर, अगर आप इंग्लिश मीडियम से हो तो सेम वैसा ही पेपर है, सेम वैसा ही है, ठीक है, कुछ उसमें से अलग नहीं है, सेम वही है, आप समझो उसी लेवल का आपका पेपर है, ठीक है। तो उससे आपको जो वो आपके अंदर एक टेंशन होगी कि मैं क्या करूँगा पेपर में, क्योंकि पहली बार दे रहे हो, तो वो आपकी वो एक जो टेंशन है वो ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। पेपर ये बहुत ईजी है, ठीक है, इसीलिए अगर आपकी इंग्लिश अच्छी है, थोड़ी एक ठीक लेवल की है, तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी ये सॉल्व करने में पेपर, ठीक है। और अब ये अगर और हाँ, आप अगर जो पिछले कुछ पेपर्स हैं और असाइनमेंट्स करते हो तो आप आराम से ये पेपर कर लोगे, ठीक है। तो ज़रूर फिर ज़रूरी नहीं आपको बुक, क्योंकि बहुत सारे बच्चे होंगे उन्होंने बुक नहीं अभी तक पढ़ी होगी, है ना। तो फिर भी अगर एक मंथ में आप पढ़ सकते हो, थर्टीन फोर्टीन चैप्टर्स ही होते हैं टोटल, फोर ब्लॉक्स होते हैं, कितने ही फिर चैप्टर्स हैं। अगर आप रोज़ एक एक घंटा भी पढ़ोगे आप आराम से पढ़ सकते हो, पूरा पूरी इंग्लिश पढ़ सकते हो, है ना, पूरी बुक पढ़ सकते हो अगर आपको पढ़ने का शौक़ है। वरना अगर आपको लग रहा है मेरे पास वो एक घंटा भी नहीं है, एक आवर भी नहीं मुझे मिल पा रहा है, फिर आपको क्या करना है, पेपर्स आप सारे जमा कर लो। अगर आप चाहते हो मैं उन पे भी वीडियो बना दूँ, मैं वो बना दूँगी, और असाइनमेंट्स कर लो अच्छे से, आपका हो जाएगा, ठीक है।
चलो जी, अब हम सबसे पहले देखते हैं क्या है। और सेम ऐसा ही पेपर होता है, ठीक है, पैटर्न यही होता है, बस इधर पैसेज वो अलग पूछ लेंगे कोई, और कुछ वर्ड्स जैसे सिनोनिम्स वो पूछते हैं, इसके बताओ एंटोनिम्स बताओ, वो अलग पूछ लेंगे। सेम टू सेम तो नहीं डालेंगे ना, पैटर्न यही है, बस क्वेश्चंस अलग होंगे, है ना। तो ये अगर आप ये क्वेश्चंस कर लोगे, आप वो वाले भी फिर अच्छे से कर लोगे, ऐसा है, ऐसी बात है। देखो सबसे पहले आपको थ्री आवर्स मिलेंगे पेपर को सॉल्व करने के लिए। ये जून टू थाउजेंड टू थ्री का है, ठीक है, पिछले ही सेशन का है ये। और मैक्सिमम मार्क्स आपको हंड्रेड मिलेंगे, ठीक है। ये आपका मेन सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट है ना इसलिए। और आपको सारे क्वेश्चंस अटैम्प्ट करने हैं, ऐसा नहीं आप बोलोगे मुझे ये करना है वो करना है, मतलब आपको अगर अच्छा स्कोर करना है तो आपको अटैम्प्ट करने पड़ेंगे सारे क्वेश्चंस। सबसे पहले आपको पैसेज आएगी, इस बार भी आपको सबसे पहले पैसेज आएगी, वो किसी भी चीज़ के रिलेटेड हो सकती है, जो आजकल करंट इश्यूज़ है उसके ऊपर आ सकती है, गवर्नमेंट के रिलेटेड आ सकती है, किसी जैसे इंटरनेट के ऊपर आ सकती है, जैसे उसके यूजेस क्या हैं या अच्छे उसके इस, इस, क्या यूजेस हो सकते हैं, उसके बुरे क्या यूजेस हो सकते हैं, किसी चीज़ के ऊपर भी आ सकता है, ठीक है। बस आपको अपना माइंड ओपन रखना है और आपको वहाँ पे उसको आंसर निकालने हैं, आंसर इसी के अंदर छिपे हुए हैं, ठीक है। देखो सबसे पहले जैसे ही आप वहाँ पे पेपर खोलोगे उसके बाद आपको पहले क्वेश्चंस देख लेने हैं। क्वेश्चन जैसे यहाँ पे है कि describe the form of government created by the Greeks, Greeks ने किस किस्म की, किस टाइप की जो गवर्नमेंट थी वो बनाई थी, ठीक है। फिर आप अगर पहले सारे क्वेश्चंस एक बार देख लोगे फिर आपको इधर आना है पैसेज पे, क्योंकि अगर आप पहले ही एक घंटा आप पैसेज को दे दोगे वो नहीं आपको करना है। आपको ये माइंड में रखना है, आपको टेन टू फिफ्टीन मिनट्स के अंदर ये पैसेज कंप्लीट करना है। जैसे कि इस पैसेज में आपको मिल रहे हैं I think twenty five marks, twenty five से हाँ twenty five thirty five thirty marks मिल रहे हैं, तो आपको आधा घंटा इसको देना है। थर्टी मिनट्स अगर आप दोगे तो मेरे हिसाब से वो दे दो आप, फिर उसके बाद आप बाकी कर लो। अगर उससे भी कम अगर आप कर पाते हो तो और ही अच्छा है, ठीक है। आपको पूरा वो वैसे बहुत टाइम नहीं इसको देना है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है पैसेज को सॉल्व करना। अगर उनके वो थर्टी मिनट्स भी देंगे ठीक है, फिर भी उनके पास टू फिफ्टी मिनट्स तो बचते ही हैं। Two hours and thirty minutes, sorry two fifty मैंने क्यों बोला मुझे पता भी नहीं है, I am so sorry, but हाँ two hours and thirty minutes आपके पास फिर भी रहते हैं। अब जो जिनका ठीक ठाक इंग्लिश है वो इसको टेन मिनट्स में भी कर सकते हैं, ठीक है, ये उतना ईजी है, ठीक है। तो ये आपको है यहाँ पे, तो ये क्या हो गया इसको, चलो जी हाँ, उन्होंने किस टाइप की गवर्नमेंट, तो उन्होंने डेमोक्रेसी जो थी वो बनाई थी, है ना। तो यहीं पे आपको, अगर आप पॉलिटिकल साइंस के स्टूडेंट हो तो आपको तो सीधे ही पता है कि ग्रीक्स के बारे में तो आपने पहले ही पढ़ा है, क्योंकि आपने डेमोक्रेसी के बारे में पढ़ा है, है ना। तो वैसे है। What was the norm in the Mediterranean and Middle East?
सिक्स हंड्रेड बी सी तो जो हमारा सिक्स हंड्रेड बी सी था उसमें मिडल ईस्ट जो है जैसे कि जिनको आप अरब कंट्रीज़ भी बोल सकते हो और मेडिटेरेनियन जो सी है ना उसके आसपास की जो कंट्रीज़ थी उनमें या उसके दौरान, तब तो कंट्री जैसा वैसा नहीं होता था, तो किंगडम्स वगैरह होती थी, तो वहाँ पे कैसा क्या नॉर्म था। नॉर्म होता है समझो आप कोई वहाँ पे किसी जगह का कोई कल्चर का जिस हिसाब से वो चलते हैं उनका वो वैसे ही सिस्टम उनका एक टाइप का, ठीक है, जो कोई जल्दी से हटा नहीं सकता है वैसा उनका क्या था वो, तो वो भी आपको इसमें से मिल जाएगा आंसर, है ना। फिर है यहाँ पे आपको why was Greece never unified in unified into a centrally control state. तो जो ग्रीस है उसको कभी भी एक जो है जहाँ एक ऐसे स्टेट में क्यों नहीं लाया गया जिसको मतलब ऐसा वहाँ पे सिस्टम क्यों नहीं आ पाया जिसमें स्टेट जो है उसको पूरे तरीके से सेंटर जो है उस स्टेट उसको कंट्रोल कर पाए, ठीक है, ऐसा क्यों नहीं हो पाया वहाँ पे, ताकि उसको मतलब वो आ, ऐसा स्टेट क्यों नहीं बन पाया जिसको सेंटर पूरे को सेंटर कंट्रोल में रखे, तो क्यों हुआ ऐसा, ये भी आपको इधर मिल जाएगा आंसर, है ना। तो अगर मैं अभी ये पढ़ूँगी तो आपका बहुत सारा टाइम वेस्ट हो जाएगा, तो आप ये खुद भी पढ़ोगे आपको ये समझ आ जाएगा, ठीक है। अगर ये ऐसा होता कि ये रिपीट हो रहा है तो मैं आपको समझा देती, बट रिपीट होगा नहीं, ये श्योर है, तो फिर किस लिए आप अपना वो कर रहे हो। अब बस एक बार पढ़ लो, आपको समझ आ जाएगा पैसेज कैसी वहाँ पे होती है। फिर आपको इन सब के आपको फाइव फाइव मार्क्स मिल रहे हैं, ठीक है। उसके बाद आपको इस पैसेज को अपने हिसाब से एक अच्छा सा नाम देना है, ठीक है, कोई भी नाम दे सकते हो, लेकिन वो गवर्नमेंट डेमोक्रेसी वैसा कुछ होना चाहिए ना। उसके बाद आपको सिनोनिम्स बताने हैं। इस बार हो सकता है एंटोनिम्स आ जाए, ऐसा भी हो सकता है कि सिनोनिम्स वापस आ जाए, और ऐसा भी हो सकता है कि इन पाँच में से कोई एक जो है वर्ड रिपीट हो जाए, है ना। तो ये आपको करने हैं, ठीक है। आपको इसीलिए इंग्लिश अगर आपकी ठीक होगी तो आप आराम से कर सकते हो, है ना। और उसके बाद आपको कुछ अगर असाइनमेंट्स करोगे और अपना जो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स है वहाँ पे भी कुछ वर्ड्स हैं वो भी रिपीट हो जाते हैं, ठीक है। बहुत बार ऐसा हुआ है वो रिपीट हो जाते हैं दो तीन, तो वो आप कर लेना, ठीक है, उनके मीनिंग्स। देखो सबसे पहले मोनार्की का अगर आप देखोगे, इसमें आप इसका सिनोनिम होता है सेम, ठीक है, ऐसा ही कोई और वर्ड बताओ जिसका मीनिंग यही है, तो टेरेनी बोल सकते हो, ऑटोक्रेसी बोल सकते हो या किंगडम भी बोल सकते हो, है ना। फिर ट्राइंट, ट्राइंट को आप आ, बोल सकते हो, इसका सिनोनिम, सिनोनिम जो कि ऐसा ही मतलब एक और वर्ड जिसका सेम यही मीनिंग है, तो वो हो सकता है बुली, डेस्पॉट या डिक्टेटर, ठीक है। एरिस्टोक्रेसीज का हो सकता है आपका नोबिलिटी या अपर क्लास। हायरार्की का हो सकता है रैंकिंग, स्केल या सीरीज, ठीक है। क्रूशल का हो सकता है डिसेसिव, असेंशियल, इम्पोर्टेंट, ठीक है। ये इसके हैं सिनोनिम्स, ठीक है।
तो मोनार्की क्या होता है? मोनार्की होता है जहाँ पे कोई राजा रूल करे, ठीक है, जहाँ पे कोई एक बंदा हो वो पूरे इसको चला रहा हो, वैसा। ट्राइंट होता है जो कि किसी चीज़ पे मतलब मतलब उसको वो रूलर बन के रह जाए ना, वो बुली करे या बहुत मतलब ख़तरनाक राजा हो उस टाइप का, ठीक है, जो सुने ही ना किसी की बात, मतलब बहुत बुरे तरीके से रूल कर रहा होगा। हिटलर को आप बोल सकते हो या कोई और भी बहुत सारे हैं, नेपोलियन भी आ सकता है इसमें, अगर उसकी जो पॉलिसीज़ तो उसने बहुत सारी अच्छी लाई थी, बट अगर उसकी जो जिनमें जैसे कि उसने पहले बोला कि वो फ्रेंच में रेवोल्यूशन जब आया तो उसमें बोला कि हम यहाँ पे डेमोक्रेसी लाएँगे, फिर लेकिन खुद ही वो राजा बन गया, तो उस हिसाब से फिर बोल सकते हैं वो भी एक ट्राइंट हो सकता है मेरे हिसाब से जितना मेरे को लग रहा है। उसके बाद नोबिलिटी, हाँ, एरिस्टोक्रेसीज, एरिस्टोक्रेसीज में मैंने आपको बताया, हाँ, जहाँ पे मतलब अपर क्लास रूल करे ना, जहाँ पे जो मतलब वो सोसाइटी को अपर क्लास और लोअर क्लास में डिवाइड कर दिया जाए, हम बड़े लोग और छोटे लोग, वैसे टाइप का ना, तो वो उसको बोल सकते हो। हायरार्की हो सकता है जहाँ पे अ, पहले बड़ा आएगा फिर छोटा आएगा फिर उससे छोटा आएगा, वैसे जो इंडिया में होता था ना वो आ, आ, चार हिस्सों में लोगों को डिवाइड किया था, फिर उनके अपने हिसाब से उनको जॉब्स करनी होती थी वैसे ही। तो जिसमें ब्राह्मण्स, क्षत्रियस, फिर एक और होता था उस तरीके से, ठीक है, वो उसको बोल सकते हो ना कि रैंक देना लोगों को, रैंक में रखना, रैंक के हिसाब से उनकी ड्यूटीज़ बताना। क्रूशियल होता है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो, जो जिसके बगैर ना काम हो पाए या जल्दी से आपको कोई चीज़ करनी है, वैसा ना, जो बहुत आपका मतलब आपकी लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट कोई चीज़ होने वाली जो क्रूशियल हो, मतलब जिसके बगैर नहीं हो पाएगा कुछ भी, वैसा। इसके बाद आपको यहाँ पे एक छोटा सा डेमोक्रेसी के ऊपर एक जो और ग्रीक सिविलाइजेशन थी, इसके ऊपर आपको एक छोटा सा पैराग्राफ लिखना है। उसके बाद आपको यहाँ पे बोला गया है, इधर चार आपको क्वेश्चन पॉइंट्स दे के इनमें से आपको किसी दो पे आपको three to three fifty, three hundred से थ्री फिफ्टी के बीच में आपको जो है आंसर, ये वर्ड्स में आपको आंसर लिखना है। जैसे ऑनलाइन एजुकेशन, जैसे आपकी हो रही है ऑनलाइन एजुकेशन ही बोल सकते हैं इसको एक टाइप की, अगर अब हाँ वो बोल सकते हो आप। लाइफ ड्यूरिंग जो पैंडमिक, जैसे कोविड नाइन्टीन आया उस दौरान हमारी कैसी ज़िंदगी थी, तो उसके ऊपर एग्जामिनेशंस की क्या इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंस है। तो ये ये जो है ना, ये आपके बुक में से आया है, ठीक है, ये क्वेश्चन बुक में से ही आया है। हेल्पिंग द एल्डरली, जो हमारे यहाँ पे सोसाइटी में बड़े जो ये होते हैं ना, बड़े कैसे मतलब जो बुज़ुर्ग लोग होते हैं उनकी हेल्प करना, उसके बारे में लिखना है आपको। तो यहाँ ये वाले जो है ना बुक के अंदर से, बुक के एंड जब चैप्टर ख़त्म होता है ना, वहाँ पे एंड पे कुछ एक्टिविटी दी गई होती है आपको, वहाँ पे ये मिल जाएगा आपको। तो ऐसे ये वाले आ सकते हैं आपके, तो दो पे लिखना था यहाँ पे।
इसके बाद है you may have you may say I am dreamer but I am not the only one. तो आप ये बोल, आप बोल सकते हो कि मैं एक ऐसा इंसान हूँ जो बहुत सपने देखता हूँ, लेकिन मैं ही वो इंसान नहीं हूँ जो सिर्फ सपने देखता हूँ, बल्कि और भी बहुत सारे सपने देखते हैं, है ना। How do you think that dream of a better world may be realise. तो आपको ऐसा कैसे, मतलब आपको क्या बोल, आपको क्या लगता है कि एक अच्छा, इस दुनिया को अच्छा बनाने का जो है, कैसे हम एक सपना जो है वो कैसा हम पूरा, कैसे हम पूरा कर सकते हैं इस दुनिया को अच्छा बनाने का सपना। तो ये आपको इस पर एक लिखना है आपको थोड़ा। उसके बाद हाँ, ये आपको कितने दिए गए हैं यहाँ पे? हाँ, पाँच हैं। पाँच में से आपको ये पाँच में से आपको किन्हीं दो पे लिखना है, ठीक है। हाँ, फाइव आपके पास है। ये था कि आपको एक यहाँ पे आपको पूरा यही दिया है ना, क्या इसको बोलते, कोट दिया गया है कि आप बोलोगे कि मैं एक सपना, एक ऐसा इंसान हूँ जो सपने देखता है, लेकिन सिर्फ मैं ही सपने नहीं देखता हूँ, बल्कि और भी बहुत सारे मेरी तरह ये सपना देखते हैं कि हम इस दुनिया को कैसे एक अच्छी दुनिया बना सकें और अच्छी, जैसे कि आपको पता है हमारी दुनिया में कितनी बुरे बुरी चीज़ें हो रही हैं, तो उनको ख़त्म कर पाएँ तो वो कैसे कर सकते हैं। ये तो बहुत इजी है, हम सबको पता है कि हमारे यहाँ पे क्या क्या बुरी चीज़ें हैं, हम कैसे उनको ख़त्म कर सकते हैं। कहीं ना कहीं सबको है आइडिया, है ना, कुछ ना कुछ तो वो है, क्योंकि बहुत सारी प्रॉब्लम्स है, उनमें से अगर पाँच पे भी आप लिखोगे तो आपका आंसर कंप्लीट हो गया। फिर आपको लिखना है यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स है, यहाँ पे वर्ब्स डालने हैं ना जो सही यहाँ पे इसके हिसाब से। ये देखो जो बॉक्स है ना, बॉक्स में आपको देख के हैं ये वर्ब्स, ठीक है। वर्ब्स क्या होते हैं? एक्शंस, तो ये आपको इनमें डालें। देखो the student body of of our university dash from diverse cultural backgrounds. तो जो हमारे यूनिवर्सिटी की जो स्टूडेंट बॉडी है वो मतलब स्टूडेंट जो है हमारी यूनिवर्सिटी में वो अलग अलग जगहों से आते हैं इंडिया के, ठीक है। उनका सबका कल्चर अलग है वो सारा। तो आप लिख सकते हो the student body of our university come from diverse, तो यहाँ पे कम आएगा, ठीक है। फिर Rahul and Rita dash to the gym every day. जो राहुल और रीटा है वो क्या करते हैं, जिम हर रोज़ जाते हैं। तो क्या होगा यहाँ पे, जाते हैं, जाते को क्या बोलते हैं, गो, है ना। Lots of students dash here to study from outside the state. तो हमारे यहाँ पे बहुत सारे जो बच्चे हैं यहाँ पे पढ़ने के लिए आते हैं, हमारे स्टेट के जो नहीं है, स्टेट के बाहर से आते हैं पढ़ने के लिए, तो वो बाहर से हमारे यहाँ आते हैं, तो वो आएंगे ना कि जाएंगे, आएंगे, आएंगे, आने को क्या बोलते हैं, कम, है ना। Lots of students come here to study from outside the state. फिर a number of girls dash absent, बहुत सारी जो लड़कियाँ हैं वो क्या है, एबसेंट है, तो यहाँ पे आएगा are, are absent. Ajay and I dash home, and पे क्या बच गया, एंड पे बचा कि स्टे, जो अजय और मैं हम दोनों घर पे रहेंगे। फिर यहाँ पे आपको प्रपोजिशंस की हेल्प से क्या करना है, इनको ये करना है, यहाँ पे प्रपोजिशंस की हेल्प से इनको बॉक्सेस को भरना है।
तो सबसे पहले he came dash five o'clock, तो कितने, कितने बजे आया, एट, ठीक है, he came at five o'clock. He standing, मुझे ऐसे लग रहा है कि नेक्स्ट टू होना चाहिए या बिटवीन भी हो सकता है, वो, अ, जॉन और रीटा के, अ, बीच में, अ, खड़ा है या साइड से ख-, खड़ा है, तो वो आप लिख सकते हो। तो मुझे बिटवीन और नेक्स्ट टू के इसमें थोड़ा कन्फ्यूजन हो रहा है, तो आप प्लीज़ मुझे बता देना क्या है। They stood dash their nights, तो they stood firm on their nights, तो ऑन लग रहा है मुझे यहाँ पे, ठीक है। She is excited about dash her trip to Paris, तो मुझे लग रहा है यहाँ पे अबाउट होना चाहिए कि वो अपने स-, जो उसको ट्रिप है उसकी पेरिस जाने की, उसको लेके बहुत खुश है। She is, uh, married, uh, uh, dash a dentist, तो वो उसकी शादी एक डेंटिस्ट से हुई है, तो टू यहाँ पे आएगा, she is married to a dentist, ठीक है। अगर इसमें से मुझे जॉन एंड रीटा में थोड़ा कन्फ्यूजन और नाइट्स वाला जो सेक-, सेकेंड एंड थर्ड में, तो आप मुझे प्लीज़ बता देना यही आंसर की कुछ और आना चाहिए यहाँ पे। फिर है यहाँ पे आर्टिकल्स, तो आर्टिकल्स तीन ही होते हैं, अ, द और एन, ठीक है। तो वो तीन से आपको यहाँ पे इसको करना है। श-, तो she was determined to join, यहाँ पे आपको लगेगा यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सिटी जो है वो यू से आ रही है, यू एक वॉवल है, बट, बट यहाँ पे एक बहुत बड़ा मसला है, ये इंग्लिश का बहुत बड़ा मसला है। मुझे खुद पहले ये लग रहा था, बट जब मैंने थोड़ा पढ़ा तो मुझे समझ आया अच्छा ये ऐसे होता है। क्या होता है देखो जी, जो यू-, क्योंकि ये वॉवल से स्टार्ट तो हो रहा है, तो हम बहुत बार सोचेंगे अच्छा ये वॉवल से स्टार्ट हो रहा है तो यहाँ पे हम एन लगाएँगे, लेकिन एन यूनिवर्सिटी कभी आपने सुनी है आवाज़? नहीं सुनी है ना वर्ड कभी भी एन। तो यहाँ पे क्या आएगा आपका, she was determined to join, uh, अ, यहाँ पे आएगा ज्वाइन अ यूनिवर्सिटी। क्यों आएगा? क्योंकि ये वॉवल से स्टार्ट हो रहा है, लेकिन अगर आपकी यूनिवर्सिटी की आवाज़ सुनो, सुनने की कोशिश करोगे तो आवाज़ क्या है, आवाज़ है इसकी वाई से, U, U, Y, Y university, Y से, वाई से आवाज़ निकल रही है ना, वाई से यूनी है ना, यूनिवर्सिटी। तो वाई जैसी आवाज़, वाई की जो आवाज़ जो है वो है थोड़ी एक, अम, क्या इसको बोलते हैं, कॉन्सोनेंट की तरह है ना। तो मैं आपको बताती हूँ गूगल में, आपको लग रहा होगा ये पता नहीं क्या बोल रही है, बट वेट अ सेकेंड। तो देखो आप ये यहाँ पे है ना, ये, अ, it's a university, use the article a before the sound of a consonant. तो कॉन्सोनेंट का आवाज़ निकल रहा है ना यहाँ पे, तो इसलिए तो ये आप देख सकते हो यहाँ पे the word university starts with the vowel U but the first letter is pronounce like a Y, therefore you treat the word as, as if it starts with a consonant. तो ये बात आप याद रखो, ठीक है। तो ये आपको माइंड में रखना है, ठीक है। आ, तो यहाँ पे आप हम अ लगाएँगे, ठीक है। She was determined to join a university. Armstrong was, तो जो आर्मस्ट्रॉन्ग थे वो पहले इंसान थे जो कि किसी, अ, जब हम किसी, उम, एक बंदे की जो बहुत इम्पोर्टेंट, इम्पोर्टेंस रखता होगा उसकी बात करेंगे तो द लगता है वहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे द लगेगा। The nature arbours यहाँ पे भी अ, यहाँ पे अ लगेगा, अ वैक्यूम। तो इसका क्या मतलब है यहाँ पे कि जैसे बोला जाता है ना कि जो नेचर में कोई भी ऐसी जगह नहीं है जिसका कोई काम नहीं होगा, मतलब जब भी कोई खाली जगह नहीं है, कुदरत ने ऐसी कोई जगह नहीं बनाई है जिसका कोई भी ज़रूरत नहीं होगा, जिसकी कोई भी ज़रूरत नहीं होगी, यानी हर एक चीज़ की जहाँ पे भी कुदरत को लगेगा कि किसी इस, किसी चीज़ की कमी है वो उसको पूरी कर देता है ना, तो वैसे ही इसका एक मीनिंग है, तो अ यहाँ पे लगेगा। Her father was a European, तो यहाँ पे क्योंकि ये ई वॉवल है, बट यहाँ पे भी उन्होंने, मैंने जब गूगल करा तो उन्होंने बोला कि ये वाई की कुछ आवाज़ निकल रही है, तो यहाँ पे अ लगेगा, एन यूरोपियन नहीं आएगा, अ यूरोपियन आएगा। Her father was a European, European, ठीक है, अ यहाँ पे भी आएगा। तो यही चीज़ का आपको ख्याल रखना है ना, ये बहुत इम्पोर्टेंट बात है, क्योंकि आप अगर यहाँ पे एन लगा दोगे वो वाला रूल देख के तो आपको फिर प्रॉब्लम हो जाएगी, मार्क सीधे एक मार्क तो कट ही जाएगा सीधे। We are flying over the Pacific Ocean, तो पैसिफिक ओशन मेन है ना, कोई वैसा कोई और है नहीं है ना, तो वैसे आप बोल सकते हो कि एक और बहुत बड़ा है ना, तो मतलब उसकी बहुत इंपॉर्टेंस है, वैसे उस एक लगा के लॉजिक बोलो कि द यहाँ पे लगेगा। Fill in the blanks with suitable adverbs, तो यहाँ पे हमें एडवर्ब्स की हेल्प से, जो कि हमें नीचे देख के हैं, slowly, highly, hardly, hard, eventually, finally, तो उनकी हेल्प से हमें इसको भरना है। ही इज़ अ, क्या आएगा यहाँ पे, एक skilled, he is a highly skilled painter. दूसरे को आएगा very very slowly she open the windows. तीसरे को आएगा eventually they agree to the terms. उसके बाद आएगा he tried hard to find the job and finally got one, ठीक है। तो ये उसके बाद आपको एक डायलॉग लिखना है दो फ्रेंड्स के बीच में, जो कि आपका, आपको यहाँ पे टॉपिक दे के है ऑलरेडी कि रोल ऑफ मीडिया इन हमारी जो आजकल की ज़िंदगी उसमें मीडिया का क्या, मीडिया की क्या इंपॉर्टेंस है, इस पे आप लिख सकते हो, या dangers of climate change, climate change के क्या नुकसान होने वाले हैं, उसके क्या खतरे हैं हम पे। तो आपको ये दो देख के हैं, तो ये प्लीज़ क्वेश्चन ये लिखने से पहले देखना कि क्या बोल रहा है क्वेश्चन, ठीक है। हो सकता है इस बार डायलॉग, डायलॉग ना पूछे, पैराग्राफ ही पूछ लें, ऐसे ही पूछ लें, तो वो ख्याल रखना। तो यहाँ पे आपको दो फ्रेंड्स को लेना है और उनके बीच में आपको एक डायलॉग बनाना है जिसमें वो दोनों किसी एक टॉपिक के, टॉपिक के बारे में बात कर रहे हैं, तो फिफ्टीन मार्क्स मिलेंगे आपको। उसके बाद आपको seven to eight diary entries लिखनी है किसी एक दिन पे, कोई ऐसा दिन आपकी लाइफ में हुआ होगा जहाँ पे आपकी लाइफ में बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं, एक ही दिन में होते हैं ना, कभी ऐसा दिन होता है जब सिर्फ बुरा ही हो रहा होता है हमारे साथ, या कभी होता है कि कभी अच्छा हो गया फिर बुरा हो जाता है, फिर मतलब वैसे होता है या अच्छा अच्छा होते जा रहा है, तो आपको बार बार मन कर रहा है आप कहीं पे लिख दो पूरे दिन की वो क्या होगा, क्या हुआ इस घंटे आपके दिन में क्या हुआ, बाद में उस टाइम पे क्या हुआ, वैसे टाइप का ना। तो आपको सेवन टू एट किसी एक दिन के बारे में आपको seven to eight diary entries लिखनी है। अब मैं आपको बता देती हूँ डायरी एंट्री कैसी होती है, ठीक है।
देखो जी, ये है, ये मुझे ब्रेनली एक वेबसाइट है, वहाँ से आप देख सकते हो, वहाँ से मैंने ये इसका स्क्रीनशॉट लिया है। पता नहीं मैं यहाँ पे दिखा भी सकती हूँ नहीं भी, बट मुझे आपकी हेल्प करनी थी इसलिए मैं आपको दिखाना चाह रही थी। मैं बस आपको ये थोड़ा दिखा रही हूँ। इस ये पूरी डायरी एंट्री वहाँ पे देखी है, तो आप वहाँ पे जाके देख सकते हो, ब्रेनली करके एक वेबसाइट है। तो देखो यहाँ पे आपको यहाँ पे देख के देखो जैसे डायरी एंट्री वन, तो यहाँ पे आपको डेट डाल देनी है। उसके बाद यहाँ पे एक छोटा सा आपने एक लिख दिया, सेम फिर डायरी एंट्री टू, ठीक है, उसके बाद डेट लिखा, उसके बाद बता दिया उसमें क्या हुआ। ऐसे ही सात आठ आपको लिखनी थी। हो सकता है इस बार डायरी एंट्री ना आए, कुछ और आ जाए, तो वो आपको कैसे आइडिया आएगा, जब आप और कुछ पेपर्स देखोगे फिर समझ आएगा, ठीक है। तो ऐसी होती है डायरी एंट्री बेसिकली, मुझे आपको यही बात बतानी थी। तो चलो जी, आपका हो गया पेपर भी ये वाला, आपको समझ आ जाएगा आप कैसा आपका जो है क्वेश्चन पेपर आएगा। तो आई होप आपके लिए थोड़ा हेल्पफुल होगा, और, और अगर आपको और भी कोई हेल्प चाहिए होगी तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, मैं पूरी कोशिश करूँगी कि आपकी मैं हेल्प कर सकूँ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय।